Students, welcome back to our channel Khandwalclasses. तो बच्चों आज हम class 6 composite maths का Exercise 1B स्टडी करेंगे। सो बने रहे हमारे साथ इस वीडियो में। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करते हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि अपकमिंग वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और अगर आपको बाकी के एक्सरसाइज की वीडियो देखना है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक है, तो आप उसमें से देख सकते हो। देखते हैं question number 1, answer the following questions. In which order should be the four different digit be arrange to be obtain the largest four digit number. ये कह रहा है कि largest four digit number find करने के लिए, ठीक है, हमें कौन से ऑर्डर में जो है डिजिट को अरेंज करना पड़ेगा। ठीक है, तो डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना पड़ेगा। ठीक है, मान लीजिए कि आपके पास कोई चार डिजिट है और उनको डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखोगे तब जाके आपको लार्जेस्ट नंबर मिलेगा। ठीक है, और अगर स्मॉलेस्ट नंबर लिखना चाहोगे तो फिर आपको असेंडिंग ऑर्डर में लिखना पड़ेगा। ठीक है, तो इसका आंसर डिसेंडिंग ऑर्डर है। इसका सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, what is the number of three digit number can be formed using the digit of 0 1 5। मतलब 0 1 5 का यूज करके हम, ठीक है, कितने थ्री डिजिट नंबर फाइंड कर सकते हैं। ठीक है ना, ये हमें बताना है और हमें कोई भी डिजिट को रिपीट नहीं करना है। ठीक है ना, तो इसका मैंने, चलो देखते हैं इसका आंसर। तो देखो फर्स्ट का सेकंड है ये, तो 0 1 और 5 का यूज करके हम ये फोर नंबर्स बना सकते हैं। ठीक है, मतलब जीरो फाइव को जीरो फाइव और वन को यूज करके एक सौ पाँच यानी वन हंड्रेड वन फाइव बन सकता है, फाइव हंड्रेड वन बन सकता है, वन फिफ्टी बन सकता है और फाइव हंड्रेड टेन बन सकता है। मतलब फोर नंबर्स बन सकते हैं। तो ये लिखना है आपको, देयर न देयर नंबर आर फोर, मतलब चार नंबर बन सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है थर्ड क्वेश्चन आपका, write the smallest three digit number using the 235। मतलब 235 से बनने वाला सबसे छोटा नंबर क्या होगा। ठीक है, तो असेंडिंग ऑर्डर में लिख दो 235, मतलब दो सौ पैंतीस, टू हंड्रेड थर्टी फाइव बनेगा। नेक्स्ट है इसका फोर्थ फर्स्ट का, write the smallest four digit number using the digit 104। 104 से स्मॉलेस्ट क्या बनेगा। ठीक है, लेकिन ये कह रहा है you can repeat any one digit, मतलब किसी भी एक डिजिट को आप दो बार रिपीट कर सकते हो। तो हम जीरो को दो बार रिपीट करेंगे और 1004 जो है स्मॉलेस्ट नंबर बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्थ है, what is the largest five digit number With two ones place, मतलब ये कह रहा है कि टू जो है वंस प्लेस पे रहेगा, ठीक है, ये देखो टू वन प्लेस पे है और थ्री टेन प्लेस पे रहेगा, थ्री टेन प्लेस पे रहेगा, तो लार्जेस्ट फाइव डिजिट नंबर क्या बनेगा, तो इधर थ्री बार नाइन नाइन ले लेंगे तो ninety nine thousand nine hundred thirty two बनेगा, ठीक है, ninety nine thousand nine hundred thirty two. Next question second है, write all possible three digit number, ठीक है, without repeating of digit by using digit, मतलब इनसे बनने वाले, ठीक है, इनसे बनने वाले थ्री डिजिट नंबर आपको राइट करने हैं और कोई भी नंबर्स को रिपीट नहीं करना है आपको, ठीक है, मतलब इनमें से कोई भी डिजिट को रिपीट नहीं करना, ठीक है। तो मैंने लिखा है possible three digit number are, ठीक है, सिक्स सेवन फाइव से क्या क्या बन सकता है, तो सिक्स सेवन फाइव से सिक्स हंड्रेड सेवेंटी फाइव बन सकता है, फाइव हंड्रेड सिक्सटी सेवन बन सकता है, ये भी बन सकता है five hundred seventy six, six hundred fifty seven बन सकता है, ये बन सकता है और ये बन सकता है, ठीक है, यानी कि ये सिक्स नंबर बन सकते हैं। ऐसे ही अब इसका सेकंड है जिसमें नाइन जीरो टू का यूज करना है और क्या क्या बन सकता है, तो नाइन जीरो टू का यूज करेंगे तो एक तो नाइन जीरो टू बनेगा, ठीक है ना, एक बनेगा टू जीरो नाइन, एक टू नाइन्टी, एक नाइन हंड्रेड ट्वेंटी, तो यानी कि फोर डिजिट बन सकते हैं, ठीक है। अब आपको बताना है क्वेश्चन नंबर थ्री में कि इनसे बनने वाला स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर और इनसे बनने वाला लार्जेस्ट फोर डिजिट नंबर। तो देखो जब हम स्मॉलेस्ट बनाएंगे तो असेंडिंग ऑर्डर में लिख देंगे one two three, one two five six, one two five six, ठीक है, असेंडिंग ऑर्डर में छोटे से बड़ा लिख देंगे। और जब हम लार्जेस्ट बनाएंगे तो बड़े से छोटा लिखेंगे, मतलब six five two one, six five two one, ठीक है। तो लार्जेस्ट और स्मॉलेस्ट नंबर हमें लिखना है। सेवन एट जीरो नाइन का अगर हम लार्जेस्ट देखें तो नाइन एट सेवन जीरो ये बनेगा, ठीक है, नाइन एट सेवन जीरो। और स्मॉलेस्ट देखें तो सेवन फिर जीरो और एट नाइन, ठीक है, सेवन जीरो एट नाइन। अब आप कहोगे सर असेंडिंग है तो आपने जीरो को पहले क्यों नहीं लिया, अगर हम जीरो को स्टार्टिंग में ले लेते तो जीरो सेवन एट नाइन बनता, और ये फोर डिजिट नंबर नहीं है, ये थ्री डिजिट नंबर है, क्योंकि आगे जीरो होती है तो इसका कोई मीन्स नहीं होता, इसलिए जीरो को हमेशा सेकंड नंबर पे लिया जाता है। सेवन जीरो एट नाइन आपका स्मॉलेस्ट नंबर बनेगा। अब देखते हैं question number six, make the greatest and smallest four digit number, मतलब इसमें भी ग्रेटेस्ट और स्मॉलेस्ट बनाना है four digit number by using any one digit twice. ये कह रहा है कि किसी भी एक डिजिट को दो बार आप ले सकते हो, ठीक है। तो देखो किसी भी एक डिजिट को दो बार लेंगे ना तो ग्रेटेस्ट की बात करते हैं तो ग्रेटेस्ट तो ये बनेगा। देखो ग्रेटेस्ट बनाने के लिए हम सिक्स जो बड़ा है उसको दो बार लेंगे, यानी कि इसमें से सिक्स बड़ा है तो सिक्स को दो बार लेंगे, सिक्स सिक्स और थ्री टू, ठीक है, ये बन गया ग्रेटेस्ट। स्मॉलेस्ट बनाने के लिए छोटे वाले को दो बार लेंगे, ठीक है, इनमें से जो स्मॉल होगा उसको दो बार लेंगे, यानी कि टू को दो बार लेंगे तो टू टू थ्री सिक्स बन जाएगा। ये स्मॉलेस्ट बन गया और ये ग्रेटर बन गया, ठीक है। ऐसे इसमें ग्रेटर बनाना है तो ग्रेटर वाले को दो बार लेंगे, यानी कि सिक्स को दो बार लेंगे, सिक्स सिक्स वन टेन, ठीक है। और स्मॉलेस्ट बनाना है तो छोटे वाले को दो बार लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे छोटा जीरो है, जीरो को दो बार लेंगे तो वन जीरो जीरो सिक्स, ये स्मॉलेस्ट बन जाएगा, ठीक है। आगे है आपका क्वेश्चन नंबर फोर्थ, फिफ्थ। देखो मेक द ग्रेटेस्ट और स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर। यहाँ पे भी ग्रेटेस्ट और स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर बनाने हैं, but using any four digit, अच्छा using any four different digit, मतलब कह रहा है कि आपको फोर डिजिट अलग अलग ही यूज करने हैं विद द कंडीशंस, ठीक है। और कंडीशंस यहाँ पर गिवन है। ये कह रहा है कि digit six is always in the thousand place, मतलब सिक्स तो थाउजेंड प्लेस पे रहेगा। तो देखो सिक्स से थाउजेंड प्लेस पे है, ठीक है, और हमें बनाना है ग्रेटेस्ट। अब सिक्स थाउजेंड पे है मान लीजिए ये रहा, तो ग्रेटेस्ट बनाने के लिए नाइन एट सेवन लिखेंगे उल्टा, ठीक है, नाइन एट सेवन। और सिक्स थाउजेंड पे है, स्मॉलेस्ट बनाने के लिए जीरो वन टू लिखेंगे, तो ये हो जाएगा सिक्स थाउजेंड ट्वेल्व स्मॉलेस्ट बन जाएगा और ये आपका ग्रेटेस्ट बन जाएगा, ठीक है। ऐसे ही अब देखो सेकंड में कंडीशन है कि डिजिट फोर हंड्रेड प्लेस पे रहेगा, तो देखो यहाँ पर फोर हंड्रेड प्लेस पे है, यहाँ पर भी फोर हंड्रेड प्लेस पे है, ये स्मॉलेस्ट है, ये ग्रेटेस्ट है, ठीक है। और बाकी के यहाँ पर आएगा आपका नाइन, ठीक है। अच्छा ग्रेटेस्ट बनाना है तो यहाँ पर नाइन आएगा, ठीक है, यहाँ पे नाइन, फिर ये फोर तो है ही है, फिर एट सेवन, ठीक है, नाइन एट सेवन ये बन जाएगा ग्रेटेस्ट। और स्मॉलेस्ट बनाओगे तो इधर वन फोर तो फिक्स ही है, फिर जीरो टू, ठीक है, वन फोर जीरो टू ये बन जाएगा, ठीक है। ये आपका फोर्थ क्वेश्चन था जिसमें स्मॉलेस्ट बनाना था, और तो टू को दो बार रिपीट करेंगे, ये आ गया। ग्रेटेस्ट में सिक्स को रिपीट करेंगे, ऐसे ये था, इसमें स्मॉलेस्ट बनाना है तो देखो ये है, ठीक है। और जो अभी हम कर रहे हैं वो फिफ्थ वाला क्वेश्चन ये है जिसमें हमने डिजिट सिक्स को कहाँ पे रखा था, थाउजेंड प्लेस पे, तो ये सिक्स थाउजेंड प्लेस पे है। ग्रेटेस्ट में नाइन एट सेवन लिख देंगे, स्मॉलेस्ट में ये लिख देंगे। ऐसे फोर को लिखना हंड्रेड प्लेस पे, ये फोर देखो हंड्रेड प्लेस पे है, ठीक है, और ये आपके ग्रेटेस्ट और स्मॉलेस्ट आ जाएंगे।
अब फोर्थ का थर्ड देखो, सेवन को हमें रखना है टेंस प्लेस पे, देखो सेवन टेंस प्लेस पे है, ठीक है। तो ग्रेटेस्ट में नाइन एट और सिक्स, ठीक है, क्योंकि सेवन तो यहाँ पे आ गया, नाइन एट सिक्स, और स्मॉलेस्ट में वन जीरो और टू, ठीक है। देखो जब हम ग्रेटेस्ट बनाएंगे तो नाइन एट सेवन सिक्स का यूज करेंगे, मतलब बड़े बड़े डिजिट का। ग्रेटेस्ट बनाएंगे, और जब स्मॉलेस्ट बनाएंगे तो जीरो वन टू का यूज करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर डिजिट वन को हमें रखना है वंस प्लेस पे, तो देखो डिजिट वन तो वंस प्लेस पे फिक्स हो गया, ठीक है। अब बाकी के जो है बचे हैं, जैसे ग्रेटेस्ट बनाना है तो नाइन एट सेवन लिख दो, स्मॉलेस्ट बनाना है तो वन तो फिक्स हो गया, तो क्या आएगा टू जीरो थ्री, ये बन गया स्मॉलेस्ट, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि ग्रेटेस्ट बनाओगे तो एक डिजिट तो कंडीशन के अकॉर्डिंग लिखना है कि भाई फोर लिखना है आपको हंड्रेड प्लेस पे, तो ये तो लिखना ही लिखना है, लो फोर लिख दिया हंड्रेड प्लेस पे, ठीक है। अब ग्रेटेस्ट बनाना है तो इधर नाइन, इधर एट, इधर सेवन कर दो, ये बन गया, ठीक है। ऐसे है, ये आप नोट कर सकते हो। क्वेश्चन सिक्स में हमें क्या दे रखा है देखते हैं। क्वेश्चन सिक्स में पूछा है हमें how many numbers in all do we have, मतलब फोर डिजिट वाले कितने नंबर्स है और सिक्स डिजिट वाले कितने नंबर्स है, ठीक है, टोटल। तो देखो फोर डिजिट वाले नंबर्स अगर हम निकालेंगे ना कि फोर डिजिट वाले कितने नंबर्स है, तो फोर डिजिट का सबसे बड़ा नंबर होता है nine thousand nine hundred ninety nine. इसमें से थ्री डिजिट का सबसे बड़ा घटाते हैं, मतलब फोर डिजिट के सबसे बड़े नंबर में से थ्री डिजिट का सबसे बड़ा नंबर घटा दो तो टोटल फोर डिजिट के नंबर आ जाएंगे नाइन थाउजेंड, मतलब फोर डिजिट वाले नाइन थाउजेंड नंबर है, ठीक है। ऐसे जब सिक्स डिजिट का निकालेंगे तो सिक्स डिजिट के ग्रेटेस्ट में से फाइव डिजिट का ग्रेटेस्ट सब्ट्रैक्ट कर देंगे। ये सिक्स डिजिट का ग्रेटेस्ट है, ये फाइव डिजिट का ग्रेटेस्ट है, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपका नाइन लाख आंसर आ जाएगा, ठीक है। सिक्स डिजिट के आपके नाइन लाख है। ओके, ये हो गया आपका question number six. Next question seven है, write the greatest and smallest five digit number, ठीक है। इनका यूज करके ग्रेटेस्ट और स्मॉलेस्ट फाइव डिजिट नंबर बनाना है, ठीक है। और ये कह रहा है कि किसी भी डिजिट को आप दो बार यूज कर सकते हो, किसी भी एक डिजिट को, ठीक है। तो देखो किसी भी एक डिजिट को दो बार यूज करेंगे और ग्रेटेस्ट नंबर बनाएंगे। यहाँ पर चार डिजिट दे रखे हैं, एक डिजिट को दो बार यूज करना है तो पाँच। सेवन्थ का वन जो है इसमें फोर डिजिट दे रखे हैं, सिक्स थ्री एट टू, ठीक है, ये तो हमारे ठीक है। अब ग्रेटेस्ट बनाएंगे तो इनमें देखो सबसे ग्रेटेस्ट कौन है, आठ, ठीक है। जब हम ग्रेटेस्ट बनाएंगे तो सबसे बड़े को दो बार लेंगे, आठ को दो बार ले लिया, ठीक है। बाकी का बच्चा है जो डिसेंडिंग ऑर्डर में लिख दो सिक्स थ्री टू, तो सिक्स थ्री टू लिख दिया, तो eight eight six three two आपका ग्रेटेस्ट बन गया। जब आप स्मॉलेस्ट बनाओगे तो जो सबसे छोटा है उसको दो बार लोगे, इस सबसे छोटा टू है तो टू को दो बार ले लिया, ठीक है। स्मॉलेस्ट में आपको असेंडिंग ऑर्डर में चलना होता है तो टू टू तो लिख ही दिया, बचा थ्री सिक्स और एट, तो थ्री सिक्स एट लिख दो असेंडिंग ऑर्डर में, ठीक है। ये तो मैंने बता ही दिया कि भाई छोटा बनाना है तो असेंडिंग में और बड़ा बनाना है तो डिसेंडिंग में, ठीक है।
यहाँ पर देखो ये डिजिट है और जब ग्रेटेस्ट बनाएंगे तो जो बड़ा है उसको दो बार लेंगे, तो सेवन सेवन ले लिया, बाकी को डिसेंडिंग ऑर्डर में लिख दो five one zero five one zero, ठीक है। जब स्मॉलेस्ट बनाएंगे तो छोटे को दो बार लेंगे, यानी कि जीरो को दो बार लेंगे, तो वन जीरो आ गया और फाइव सेवन सेवन, नहीं नहीं फाइव सेवन, ठीक है, ये, ये वाला काट दो, ठीक है, one zero zero five seven, ठीक है, सेवन एक टाइम ही आएगा, ठीक है ना। आगे है थर्ड वाला ये टू एट नाइन वन, ठीक है। तो जब ग्रेटेस्ट बनाएंगे तो सबसे बड़ा नाइन है, नाइन को दो बार ले लेंगे, नाइन नाइन, फिर डिसेंडिंग में लिख देंगे नाइन नाइन दो बार लिख लिया, फिर डिसेंडिंग में लिख देंगे eight two one, nine nine eight two one, ठीक है। और जब हम स्मॉलेस्ट बनाएंगे तो सबसे छोटा है उसको दो बार लेंगे, वन वन, ठीक है, फिर असेंडिंग ऑर्डर टू एट नाइन, तो वन वन टू एट नाइन आपका स्मॉलेस्ट आ गया, ठीक है। आगे देखो फोर्थ है, ग्रेटेस्ट बनाएंगे तो जो बड़ा है उसको दो बार लेंगे सेवन सेवन, ठीक है, फिर डिसेंडिंग ऑर्डर फाइव थ्री जीरो, तो five three zero, seven seven five three zero आ गया, ठीक है। और जब हम स्मॉलेस्ट बनाएंगे तो छोटे वाले को दो बार लेंगे, यानी कि जीरो को दो बार लेंगे, तो पहले थ्री लेंगे, थ्री थ्री आ गया, ठीक है, और जीरो जीरो और फाइव सेवन, ठीक है। छोटा बनाते हैं तो असेंडिंग ऑर्डर में चलना होता है, बड़ा बनाते हैं तो डिसेंडिंग ऑर्डर में चलना होता है, और जो कंडीशन दे रखी है उसको फॉलो करना होता है, ठीक है। आ गया है question number eight, the smallest five digit number using two digit different, ठीक है, तो वन टेन थाउजेंड आ जाएगा आंसर इसका, जिसमें दो डिफरेंट डिजिट है, एक तो वन है और एक जीरो है, ठीक है ना। नेक्स्ट है nine question, the difference between the greatest five digit number and greatest five digit number with the all different digit, तो उसका आंसर ये आएगा, लेकिन ये कैसे आया वो मैं आपको समझा देता हूँ। देखो ये क्वेश्चन बोल रहा था कि भाई फाइव डिजिट का सबसे बड़ा नंबर क्या होता है, ये होता है, तो फाइव डिजिट के सबसे बड़े नंबर जिसमें कि सेम नंबर हो तो नाइन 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 है, और जिसमें डिफरेंट नंबर हो सारे ही, अगर सारे डिफरेंट लेंगे तो nine eight seven six five लेना पड़ेगा, ठीक है। इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, आंसर आ जाएगा वन टू थ्री फोर, ठीक है। ये दोनों ही फाइव डिजिट के सबसे बड़े नंबर है, लेकिन ये वाला नंबर तो वो है जिसमें सारे डिजिट अलग अलग है, और ये वाला नंबर वो है जिसमें सा-, सारे डिजिट सेम है, और इन दोनों को सब्ट्रैक्शन करेंगे तो वन टू थ्री फोर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देते हैं टेन, क्वेश्चन टेन कह रहा है the sum of smallest four digit number and only one digit. अच्छा ये भी ऐसा ही है ये वाला क्वेश्चन, मतलब स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर जिसमें एक डिजिट हो और ग्रेटेस्ट फोर डिजिट नंबर, ठीक है ना, इसमें वैसे बताना है। स्मॉलेस्ट फोर डिजिट जिसमें एक ही डिजिट हो तो वन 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 आ जाएगा, ठीक है, और ग्रेटेस्ट फोर डिजिट नंबर ये है ही है, दोनों को सम करेंगे तो ये आ जाएगा आंसर, ठीक है ना। ओके, तो ये आपका एक्सरसाइज वन बी कंप्लीट है। आगे हम वन सी का वीडियो बना लेंगे तो उसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहाँ से देख सकते हो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने क्लास में इसको ये वीडियो शेयर करें और इस वीडियो को लाइक करें।